नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल shambhosound पर। और आज हम बात करेंगे नियोडियम और ferrite speaker के बारे में, दोनों में क्या अंतर है और किस तरह से ये स्पीकर अच्छे होते हैं, बुरे होते हैं, पूरे पॉइंट्स के साथ बात करेंगे। अब इससे पहले भी इस तरह के बहुत वीडियोस आए हैं जो मैंने देखे हैं ये वीडियो बनाने से पहले। तो हर वीडियो में कुछ पॉइंट्स है, कुछ पॉइंट्स नहीं है। तो मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है कि मैं सभी तरह के पॉइंट्स इसमें इंक्लूड कर लूँ। इसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो किसी भी वीडियो में नहीं थे इससे पहले। तो मैंने एक ओवरऑल एक अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश की है। अगर आपको पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए और साथ ही उसका बेल आइकॉन को भी इनेबल कर दीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट है डिज़ाइन या साइज, शेप, जो भी कहे। अब यहाँ पर पॉइंट ये है कि दोनों भी मैग्नेट जो है इसको एक स्पीकर में डिज़ाइन करना पड़ता है या किस तरह से उसको लगाएंगे उस स्पीकर पर। तो स्पीकर जब भी हम कोई खरीदते हैं, देखते हैं, कोई भी चीज़ स्पीकर के बारे में होती है तो सबसे पहले उसे देखा जाता है। मतलब फर्स्ट इंप्रेशन है वो दिखने में कैसा है स्पीकर, दिखने में उसका डिज़ाइन अगर कस्टमर को अच्छा लगे तो वो ज़्यादा चांसेस है कि परचेस करना चाहेगा। तो डिज़ाइन के मामले में क्या होता है, Neodymium magnet जो है उसको बहुत ज़्यादा तरह से ढाल सकते हैं अलग-अलग डिज़ाइन में। मतलब आप नियोडियम के स्पीकर देखिए, उसमें आपको काफ़ी सारे डिज़ाइन मिलेंगे, बहुत ज़्यादा। मतलब जो Neodymium magnet है उसे अलग-अलग डिज़ाइन में ले जाने के लिए, उसका अलग-अलग डिज़ाइन बनाने के लिए आसान है, उसमें खर्चा भी कम है। लेकिन दूसरी तरफ जब हम देखते हैं फेराइट का, तो यहाँ पर हम उसको डिज़ाइन नहीं कर सकते, बहुत ही लिमिटेड है। और जबकि आप देख सकते हो हर तरह के फेराइट जो मैग्नेट के स्पीकर होते हैं करीबन एक ही तरह से मैग्नेट उस स्पीकर में लगाया जाता है। तो ये सबसे बड़ा एक डिफरेंस है कि फेराइट को हम ज़्यादा डिज़ाइन नहीं कर सकते, लेकिन नियो स्पीकर को हम अलग-अलग तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं उस मैग्नेट को। इस तरह से ये वैरायटी या ये एडवांटेज हमें नियो में ज़्यादा मिलता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है मैग्नेटिक स्ट्रेंथ। अब ये तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर इस पे के बारे में लिखा है, यानी गूगल हो या यूट्यूब हो, कहाँ भी, कि ये जो नियो मैग्नेट है ये 10 से 11 गुना ज़्यादा पावरफुल होता है ferrite मैग्नेट के। लेकिन क्या होता है दोस्तों, स्पीकर जब हम बेसिकली एक स्पीकर के बारे में सोचते हैं तो वहाँ पर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ferrite मैग्नेट से Neodymium magnet की जो क्वांटिटी है वो भी घटा दी जाती है। Neodymium magnet बहुत छोटा लगाया जाता है स्पीकर में, जबकि फेराइट बहुत बड़ी साइज में लगाया जाता है। तो ये 10 और 11 गुना का ये जो डिफरेंस है वो वहाँ पर हम एग्जैक्ट काम नहीं करते। स्पीकर के बारे में देखा जाए तो ये वहाँ पर नहीं लागू होता है, क्योंकि वहाँ बहुत ही कम साइज में मैग्नेट यूज किया जाता है, नियो मैग्नेट, और जब फेराइट की बारी आती है तो उसे बड़े साइज़ में लगाया जाता है। लेकिन फिर भी एक बात है कि जितना भी कम साइज़ में लगाया जाए उस मैग्नेट का जो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होता है या कॉइल के आसपास जो उसका दबाव बनता है ताकत का, मैग्नेटिक स्ट्रेंथ का, वो बहुत ज़्यादा बनता है Neodymium Speaker में। लेकिन फेराइट में वो उतने प्रभाव से या उतना ताकतवर नहीं होता है, यानी कि मैग्नेटिक स्ट्रेंथ फेराइट में हमें कम मिलती है और नियोडिमियम में ज़्यादा मिलती है। अब अगला पॉइंट है कि हाई टेम्परेचर में काम करने के लिए अच्छा मैग्नेट। तो हाई टेम्परेचर में फेराइट थोड़ा बहुत आगे है, लेकिन ये बात है कि जब हम स्पीकर के बारे में सोचते हैं तो स्पीकर में ज़्यादातर जो टेम्परेचर बनता है उस टेम्परेचर को दोनों तरह के मैग्नेट हैंडल कर सकते हैं। तो ये कोई उतना इम्पोर्टेंट टॉपिक नहीं है मेरे ख्याल से, लेकिन कुछ लोग इसको बड़ा टॉपिक बना देते हैं। और अगला जो पॉइंट है वो सबसे बड़ा पॉइंट इसे मैं मानूंगा कि ये जंग पकड़ने की जो बात होती है, नियो मैग्नेट जो है वो जंग पकड़ता है। हाँ, नियो मैग्नेट जंग पकड़ता है, इसलिए नियो मैग्नेट किसी न किसी तरह के कवर के साथ आता है, उसमें कोई ना कोई प्रोटेक्टिव कवर लगाया होता है। जैसे कि निकेल कॉपर निकेल के जो क्रोम फिनिश हम जिसको बोलते हैं उस तरह के कवर्स, या कुछ अलग-अलग तरह के किसी न किसी इस तरह के जंग रोधक सामान से बनाया हुआ कवर Neodymium magnet के ऊपर हमेशा लगाकर आएगा, क्योंकि Neodymium magnet जंग लग जाता है उसमें। तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है। लेकिन उसी तरह से हम दूसरी जगह अगर देखें फेराइट के बारे में, तो फेराइट मैग्नेट को जंग नहीं लगता है। भले फेराइट मैग्नेट में जंग नहीं लगता है, लेकिन उसमें फिटिंग के लिए जो ऊपर और नीचे मेटल के प्लेट लगाए जाते हैं ऊपर नीचे दोनों तरफ से, वो प्लेट ज़्यादातर कंपनीज पैसे बचाने के चक्कर में लोहे के लगा देती है, जो कि घटिया क्वालिटी हो जाती है। कुछ दिनों के बाद वो स्पीकर अच्छी तरह से काम नहीं करता और वो प्लेट्स भी जंग पकड़ लेती है। लेकिन अगर वही प्लेट एस एस स्टील की लगाई जाए तो वो अच्छी क्वालिटी मिलती है, जो मैग्नेट है वो अच्छी तरह से लंबे समय तक अच्छा काम भी करता है और एस एस स्टील की प्लेट होने के कारण जंग नहीं लगता है। तो ये बातें हमें स्पीकर खरीदते वक्त देखनी चाहिए। अगला भी एक पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है, वो है वेट के बारे में। वेट के मामले में जब हम देखते हैं तो नियोडियम काफ़ी हल्का है, काफ़ी हल्का है। तो इसलिए हम जो लोग फिक्स जिनका सेटअप नहीं है, गाड़ियों में लगाया हुआ, जिसे हम मोबाइल सेटअप कहते हैं, मतलब जो ऑन व्हील है, जिसको हम कहीं पर भी ले जा सकते हैं, गाड़ी में ही लगाया हुआ है, इस तरह के सेटअप के बारे में जब भी आप सोचें आपको नियोडियम ही लेना है, इस तरह से कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है।
आप किसी भी तरह के स्पीकर फेराइट के अच्छे क्वालिटी के अच्छे ब्रांड के लगा सकते हो और वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपको बार बार वेट नहीं उठाना है। लेकिन जिस तरह के सेटअप होते हैं कि जो बार बार आज यहाँ पर प्रोग्राम किया, कल कहीं और करना है, परसों कहीं और करना है, तो इस तरह के प्रोग्राम के लिए जो सेटअप लगते हैं वो बार बार उठाने पड़ते हैं। सभी सेटअप के टॉप के बॉक्स हो, बेस के बॉक्स हो, हर तरह एम्पलीफायर, हर चीज़ें उठानी पड़ती है। तो इस तरह के सेटअप में हम नियोडियम के बारे में सोच सकते हैं अगर आपका बजट है तो, क्योंकि नियोडियम महंगा है ये तो हर कोई जानता है। यहाँ पर आपको फ़ायदा मिलेगा क्योंकि उठाने के लिए उसका वेट काफ़ी कम रहेगा। एक तो आपको लेबर कम लगेगा या फिर आपका लेबर जो है वो फ्रेश रहेगा, थकेगा नहीं। और आखिरी पॉइंट है प्राइस का, जो मैंने अभी बोला ही। प्राइस के मामले में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, काफ़ी हेवी प्राइस है नियोडिमियम का। लेकिन जहाँ पर आपको बार बार उठाने की ज़रूरत हो या फिर टॉप के स्पीकर के लिए आप नियोडियम कंसीडर कर सकते हो बजट को स्ट्रेच करके, या फिर आपका बजट है तो और अच्छी बात है। अगर हम अच्छे Neodymium Speaker के बारे में सोचें, मतलब 1200 वैट आरएमएस आरएमएस का स्पीकर हम अगर फेराइट का ले लें और 1200 वैट आरएमएस पावर का ही नियोडियम का स्पीकर ले ले तो लगभग 80 परसेंट ज़्यादा प्राइस हमें देना पड़ता है। और मैं ये मीडियम सेगमेंट में बात कर रहा हूँ। जो प्रीमियम ब्रांड है उसमें तो काफ़ी ज़्यादा प्राइस है। मेरा खुद का ये मानना है कि आप बेस के लिए फेराइट मैग्नेट के ही स्पीकर ले ले, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। थोड़ा बहुत वज़न उठाने का प्रॉब्लम हो जाता है, लेकिन बजट में काफ़ी डिफरेंस हो जाता है। लेकिन जब हम टॉप की बात करते हैं तो टॉप कभी-कभी हमें ज़्यादा ऊपर ले जाने होते हैं या फिर लाइनरी की तरह लगाने होते हैं, लाइनरी में जो यूज़ करते हैं वहाँ पर आप ज़रूर Neodymium Speaker यूज़ करें टॉप के लिए खास करके। और कहीं पर भी आप टॉप में Neodymium Speaker यूज़ करोगे तो आपको उसका फ़ायदा साउंड क्वालिटी में ज़रूर होगा। लेकिन बेस के मामले में आप फेराइट के साथ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। और टॉप के मामले में भी ऐसा नहीं है कि नियोडियम ही लेना चाहिए, यहाँ पर भी ferrite speaker भी काफ़ी अच्छे अच्छे ब्रांड के अच्छी क्वालिटी देते हैं। अगला एक पॉइंट है कि एचएफ के बारे में, एचएफ के बारे में भी नियोडियम जो मैग्नेट के एचएफ है वो काफ़ी आगे है फेराइट एचएफ के। वहाँ पर आपको क्लियर ज़्यादा मिलेगा एचएफ और फेराइट का थोड़ा कम मिलेगा। लेकिन वही बात है कि आपके बजट में होता हो तब भी ले लीजिए, वरना ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंस हो जाता है, लेकिन आपको आपके बजट को भी देखना चाहिए। तो दोस्तों ये थे नियोडियम और फेराइट मैग्नेट के loudspeaker के संबंध में जो डिफरेंस होते हैं वो।
मैंने सही से गिनाए हैं क्या, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो कैसा लगा ये भी बताइए, अगला वीडियो किस पॉइंट पर होना चाहिए ये भी बताइए। और साथ ही वीडियो अगर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।